सबसे बड़ी प्रोब्म है पानी की और कचरे की ना तो टाइमली कचरा पकप करते हैं वो जो हैं यहां की सुपरिवाइजर अभी आये थे यहां पर मैक्सिम लोग का गयना यही है कि मैं खुद वोड रहा हूं को कि मैं आज तक कोई फेर्ड में देखा नहीं है जस्ट फर्स टाइम के फेस टी फेस हुआ मेरे सामने आज और इससे पहले हम एक अबता पहले यहां पे आये थे अपनी डिमांट्स को लेकर तो हमें बात हुई थी हमारे जो यहां पे जौइंट कमिस्टनर हैं उनसे बात हुई थी उन्होंने बोला था ही कुछ करेंगे लेकिन एक अपते की बिशुना तो कोई सीका बिजट हुआ ना क कोई नहीं आए तो आज जब हम कोई कम से कम में भी एक डड़ गेंडे से यहां बैठे हैं इनका अपना काम चला हुआ है कोई परशासन का इसका नगर निकुम का कोई भी सदस्य जो है अंदर अपना काम कर रहा है यहां तक कोई पूछने भी नहीं कि आपकी सीज के लिए यह यहां पर आयो जो सुपरडेंट जी हैं वह अंदर बैठे हुए हैं उनको भी कदो बार मैसेज गया वह भी नहीं आये यहां पर की एक बार पूछे कि यह कि इस डिमांड को लेकर यहां पर आयूए हुए हैं सर से हमारी पिछले अप्ते मुलाकात हुई थी तो इस टाइम कोई बात नहीं देखेंगे लेकिन वह देखना क्या हुए एक साइवान साइड एक नोर हमें इगनोरी किया था आइटिंक क्योंकि अगर कुछ देखना होता तो विदिन वीक में वह एक बार विजिट करते या खुद नहीं आते कोई सूपरिवाइजर किसी को बेजते यहा दुसरी बात इस सीवेज की प्रॉब्लम है तीसरी बात स्टी लाइट्स नहीं है हम लोग आई पीएच डिपार्टमें भी गे थे और जॉइंट कमिशनर सर से भी बात की उसके बावजूद भी यहाँ पर कोई सुपरवाइजर ने वहाँ पर रिपोर्ट नहीं किया कि आपकी क्या प्रॉब्लम है हम वहाँ पर सुधार सकते हैं तो यह चौती हमारी चाहिए एक दिन 24 आर्स का तो टाइट होना चाहिए एक दम से मुह में उठाके दोड़ना लेके जाएंगे हम लोग कंस्रक्शन मेटीरिल वहाँ पे फैंका जाता है वहाँ पे सर देखो ना कोई पच्चों के लिए वाँ पर कोई फिसलिटी नहीं है जिम्स बगर बाकी सा कि हम लोग आपके ओफिस में आये हुए हैं तो जब मैं अपने ओफिस पहुंची तो यह लोग नहीं थे तो जब मैं यहां पहुंची तो यह लोग नारेवाजी कर रहे थे तो जब इनकी प्रावलम पूची गई तो इनकी प्रावलम थी कि पानी की प्रावलम है तो पानी पर फिर भी अभी टेंडर और लगे हुए हैं हो सकता है कि उसमें का टेंडर लगा हो मैं चेक करके क्योंकि इतने अभी स्तार वार्स के मुझे माई नीम तो याद नी रहेंगे काम ना तो मैंने वाला देख लेती हूं और दूसरी बात है इनकी कि यह लोग बोलते हैं कि कोड सब्सक्राइब करेंगे तो मैं यह समझा रही हुँ कि अपड़े लिखे लोगए बीना टेंडर के तो अगर नहीं लगा हुआ थेंडर तो पिना टेंडर के पाम वोगा नहीं दो लगाने पड़ाने पड़ेगा उसके लिए और जिह और इनकी गार्वेज की समस्या है उसक इतने लोग आए हैं यह तो मेरी समसेबार है कि इतने लोगों के घर से उड़ा नहीं उठाया जा रहा है यह तो मेरी समसेबार देखूं कि अब मैं सुपर बाइजर को गुला के तभी पता चलेगा क्योंकि हमारे पास पूरा रिकॉर्ड होता है किसके घर से पूरा उठाया आए तो करें लो मेरी अब करें छाना करें और जो मेरे श रेलिट इड़ा में जैसे आज मुझे पहली पद्पा लगाए हैं इसके लिए मैं इनके मज़ान के सुनने में आज भी यह कमिश्णर सभ ली शमने आए ते मेरे शिड़ार सवग्स आए ते और अगर इनकी समस्या जैनुन है, अभी मैं जाके देखूँगी, और बहुत जैनुन ही होगी, जो लेगी इतने उठके आए हैं, अपने घरों से पचारी लेडिस आई हैं, तो बै देखूँगी कि क्या कारण हैं, जो इनके रास्ते नहीं बने, क्योंकि इतना ज्यादा काम होने के बावजूद अगितने लोग आए हैं, रास्ता नहीं बना, ये तो लोगी बेसिक निसेस्टी है न इनकी, और पानी भी बेसिक निसेस्टी है, अगर इनको ये प्रावलम हैं, तो ये लोग सच्चे हैं, इनकी समस्या का जल्द से जल्द समाधान करोंगे.